नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए video में। आज के video में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस और वीडियो से संबंधित rajasthan_samanye_gyan के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। और मैं आपको ये कह सकता हूँ कि इस video में से आपको हर पेपर के अंदर दो से तीन क्वेश्चन हमेशा देखने को मिलेंगे। तो ये video आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला। और लास्ट में आप कमेंट करके अवश्य बताएं कि आपने इनमें से कितने क्वेश्चन सही किए। वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe अवश्य करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली जो भी और लेटेस्ट video है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। यहाँ पर आपको समय-समय पर सभी प्रकार के video उपलब्ध करवाए जाते हैं जो कि आपको आपकी जो कंपटीशन एग्ज़ाम है उसमें बहुत महत्वपूर्ण साबित होंगे आपके लिए। तो आइए शुरू करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस जिले की सीमा पाकिस्तान से नहीं लगती? आपके ऑप्शन है option A Barmer, option B Bikaner, option C Ganganagar या डी हनुमानगढ़। इनमें से किस जिले की सीमा पाकिस्तान से नहीं लगती? देखिए, पाकिस्तान के साथ हमारे चार जिलों की सीमाएं लगती है, तो इनमें से जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी हनुमानगढ़। हनुमानगढ़ की सीमा पाकिस्तान के साथ नहीं लगती है। चार जिले जो है, एक है बाड़मेर, एक है बीकानेर, एक है गंगानगर और एक है वो है जैसलमेर। जैसलमेर के साथ भी पाकिस्तान सीमा बनाता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हनुमानगढ़। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले का क्षेत्रफल सबसे बड़ा है? Option A Barmer, option B Bikaner, option C Ganganagar या डी जैसलमेर। कौन सा जिला क्षेत्रफल के हिसाब से राजस्थान का सबसे बड़ा जिला है? बाड़मेर, बीकानेर, गंगानगर या जैसलमेर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी जैसलमेर। जैसलमेर क्षेत्रफल के हिसाब से राजस्थान का सबसे बड़ा जिला है और ये जो चारों ही जिले हैं ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है। जैसलमेर राज्य का सबसे बड़ा जिला है। लगभग राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का ग्यारह पॉइंट बाईस प्रतिशत भाग जैसलमेर के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित जिला है। कौन सा जिला अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है? बाड़मेर, नागौर, जोधपुर, जालोर। तो इसकी बात हम पहले वाले क्वेश्चन में भी कर चुके हैं कि जो बाड़मेर है वो अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? Option A more, B गोडावण, सी कोयल या डी हंस। इनमें से कौन सा पक्षी राज्य का राज्य पक्षी है? मोर, गोडावण, कोयल, हंस। मोर जो है वो आपको पता है राष्ट्रीय पक्षी है और जो गोडावण है वो राजस्थान का राज्य पक्षी है, यानी बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। गोडावण राजस्थान का राज्य पक्षी है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? ऑप्शन ए राजस्थान का प्रवेश द्वार भरतपुर को कहते हैं, स्वर्ण नगरी अजमेर को कहते हैं, राजस्थान का हृदय चित्तौड़गढ़ को कहते हैं और राजस्थान का गौरव जोधपुर को कहते हैं। इनमें से कौन सा युग्म सही है आपको बताना है। राजस्थान का प्रवेश द्वार भरतपुर, स्वर्ण नगरी अजमेर, राजस्थान का हृदय चित्तौड़गढ़, राजस्थान का गौरव जोधपुर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, राजस्थान का प्रवेश द्वार है वो भरतपुर को कहते हैं। राजस्थान की स्वर्ण नगरी अजमेर को नहीं जैसलमेर को कहते हैं। राजस्थान का हृदय चित्तौड़गढ़ को नहीं अजमेर को कहते हैं और राजस्थान का गौरव जोधपुर को नहीं चित्तौड़गढ़ को कहते हैं। यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए छः पॉइंट दो प्रतिशत, बी तेरह पॉइंट आठ प्रतिशत, सी पंद्रह पॉइंट नौ प्रतिशत या डी दस पॉइंट चार प्रतिशत। राजस्थान का क्षेत्रफल है वो तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है। तो ये भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी दस पॉइंट चार प्रतिशत। भारत के कुल क्षेत्रफल का दस पॉइंट चार प्रतिशत हिस्सा राजस्थान का है, जो कि तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का सिंह द्वार कहलाता है। Option A Alwar, B Bharatpur, C Dholpur या डी करौली। इनमें से किस जिले को राजस्थान का सिंह द्वार कहते हैं? अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए अलवर। अलवर को राजस्थान का सिंह द्वार कहते हैं। ओ ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का अन्न भंडार कहलाता है। राजस्थान का जो अन्न का भंडार है वो किस जिले को कहते हैं? Option A Alwar, B Bharatpur, C Kota या डी गंगानगर। किस जिले को राजस्थान का अन्न का भंडार कहते हैं? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी गंगानगर। गंगानगर को राजस्थान का अन्न का भंडार कहते हैं। कोटा को औद्योगिक नगरी या शिक्षा की नगरी कहते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का राज्य वृक्ष कौन सा है? राजस्थान का राज्य वृक्ष कौन सा है? आपके ऑप्शन है option A peepal, B Khejdi, C बरगद या डी कीकर। कौन सा वृक्ष राज्य का राज्य वृक्ष है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी खेजड़ी। खेजड़ी राजस्थान का राज्य वृक्ष है और बरगद जो है वो देश का राष्ट्रीय वृक्ष है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जिला मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित नहीं है?
कौन सा जिला मध्य प्रदेश से सीमा नहीं बनाता है? Option A Banswara, B Pratapgarh, C Udaipur या डी झालावाड़। मध्य प्रदेश के साथ कौन सा जिला सीमा साझा नहीं करता है? तो मध्य प्रदेश के साथ हमारे दस जिले सीमा साझा करते हैं। राजस्थान की सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा भी एमपी यानी मध्य प्रदेश के साथ ही लगती है। और जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी उदयपुर। उदयपुर जो है वो मध्य प्रदेश के साथ नहीं, गुजरात के साथ सीमा साझा करता है। झालावाड़ जो है वो सर्वाधिक सीमा बनाता है मध्य प्रदेश के साथ। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी उदयपुर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस जिले की सीमा पाकिस्तान से सॉरी पंजाब से नहीं लगती? आपके ऑप्शन है option A Ganganagar, B Hanumangarh, C Churu या डी इनमें से कोई नहीं। इनमें से किस जिले की सीमा पंजाब से नहीं लगती? गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू या इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है पंजाब के साथ हमारे सिर्फ दो जिले सीमा बनाते हैं, वो है एक है गंगानगर, दूसरा है हनुमानगढ़। तो चूरू पंजाब के साथ सीमा नहीं बनाता है, यानी इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी। सी इसका राइट आंसर होगा, चूरू पंजाब के साथ सीमा नहीं बनाता है। गंगानगर व हनुमानगढ़ ही पंजाब के साथ सीमा साझा करते हैं। सबसे कम अंतर्राज्यीय सीमा भी हमारी पंजाब के साथ लगती है, मात्र 89 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, डूंगरपुर व बांसवाड़ा का प्राचीन नाम है। डूंगरपुर व बांसवाड़ा का प्राचीन नाम क्या है? आपके ऑप्शन है, option A Hadoti, B Mewar, C Vagad या डी इनमें से कोई नहीं। हनुमानगढ़ सॉरी डूंगरपुर व बांसवाड़ा को प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? हाडोती, मेवाड़ या वागड़? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option C Vagad. Vagad is right answer. Hadoti है वो कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़ का जो क्षेत्र है उसको हाडोती के नाम से जानते हैं। मेवाड़ है वो उदयपुर, चित्तौड़, भीलवाड़ा, प्रतापगढ़ का जो क्षेत्र है उसको मेवाड़ के नाम से जाना जाता है। और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी वागड़। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में राजस्थान से भारत का सबसे निकटतम बंदरगाह स्थित है। कौन सा बंदरगाह राजस्थान के सबसे निकटतम है? Option A Madras, B Mumbai, C Kandla या डी विशाखापट्टनम। इनमें से कौन सा बंदरगाह राजस्थान के सबसे करीब स्थित है? मद्रास, मुंबई, कांडला या विशाखापट्टनम। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी कांडला। कांडला जो गुजरात के अंदर स्थित है, राजस्थान के सबसे करीब में स्थित बंदरगाह है।
अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के साथ राजस्थान के कितने जिले सीमा बनाते हैं? एमपी के साथ राजस्थान के कितने जिले सीमा बनाते हैं? ऑप्शन ए सात जिले, बी दस जिले, सी ग्यारह जिले या डी नौ जिले। कितने जिले मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करते हैं? तो राजस्थान के सर्वाधिक जिले एमपी के साथ दस जिले सीमा बनाते हैं। सर्वाधिक सीमा भी हमारी मध्य प्रदेश के साथ ही लगती है, तो बी इसका राइट आंसर होगा। दस जिले एमपी के साथ सीमा साझा करते हैं। <coughs> सॉरी। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? Option A Madhya Pradesh, B Uttar Pradesh, C Rajasthan या डी महाराष्ट्र। कौन सा राज्य क्षेत्रफल के हिसाब से देश का सबसे बड़ा राज्य है? तो हमने अभी बात की कि देश के कुल क्षेत्रफल का लगभग दस पॉइंट बयालीस प्रतिशत जो भाग है वो राजस्थान के पास है। जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ सन 2000 में, उसके बाद राजस्थान देश का सबसे बड़ा राज्य बन गया। तो सी इसका राइट आंसर होगा। उससे पहले अगर हम इस सीरीज़ को ऐसे ही कंटिन्यू रखेंगे और भी नए नए वीडियो आपके लिए आते रहेंगे, तो आप हमारे अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि हमारे जो भी आने वाली लेटेस्ट वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। इस चैनल पर मैं आपको लेटेस्ट जो भी जानकारी होती है जॉब से संबंधित, किसी भर्ती से संबंधित, वो आपको सटीक व सबसे पहले दी जाती है। और जो भी कंटेंट है बहुत अच्छा कंटेंट आपको यहाँ उपलब्ध करवाया जाता है राजस्थान पुलिस से संबंधित, वीडियो से संबंधित, और भी जो आपको सभी भर्ती परीक्षाओं में आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले की सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है? Option A Dholpur, B Bharatpur, C A व बी दोनों या डी जयपुर। इनमें से किस जिले की सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। धौलपुर व भरतपुर जो है दोनों ही जिलों की सीमाएं उत्तर प्रदेश के साथ लगती है। दो जिलों की सीमा ही उत्तर प्रदेश के साथ लगती है और वो दो जिले हैं, एक है धौलपुर और दूसरा है भरतपुर। अगला क्वेश्चन है, मुनाबाव किस जिले में स्थित है? मुनाबाव किस जिले में स्थित है? आपके ऑप्शन है A Dholpur, B Bharatpur, C Barmer या डी जयपुर। मुनाबाव जो है किस जिले में है? धौलपुर, भरतपुर, बाड़मेर, जयपुर।
एक बार राजस्थान पुलिस में क्वेश्चन आया था कि मुनाबाव पाकिस्तान से जो थार एक्सप्रेस आती है राजस्थान, उसके लिए पहला स्टेशन कौन सा पड़ता है? तो उसका जो राइट आंसर था वो मुनाबाव ही था। मुनाबाव एक रेलवे स्टेशन है जो कि बाड़मेर के अंदर पड़ता है। तो आप ध्यान रहे, ये पहले भी पूछा गया है कि मुनाबाव रेलवे स्टेशन किस ज़िले में है या पाकिस्तान से जो थार एक्सप्रेस आती है उसको राजस्थान में पहला स्टेशन कौन सा मिलता है, तो वो मुनाबाव ही है जो बाड़मेर के अंदर स्थित है। तो सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे में घोषित राजस्थान का नया जिला कौन सा है? राजस्थान में जो जिलों का क्रम है उससे कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसने पूछा कि जुलाई 1997 में घोषित राजस्थान का कौन सा जिला है जो बना था? Option A Dholpur, B Sawai Madhopur, C Karauli या डी जयपुर। कौन सा जिला जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे में घोषित किया गया था और नवीनतम जिला बना था? तो वो है सी करौली। करौली है वो जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे में बनाया गया था। सवाई माधोपुर से अलग हुआ था करौली। अगला क्वेश्चन है, कौन सा युग्म सही नहीं है? Option A Rawatbhata Jaipur, B Ranakpur Pali, C Balotra Barmer या डी पुष्कर अजमेर। उनमें से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो आपको पता है रावतभाटा जो है वो जयपुर के अंदर नहीं, चित्तौड़गढ़ के अंदर है। चित्तौड़गढ़ के अंदर रावतभाटा है, चित्तौड़ के अंदर रावतभाटा है। तो ए इसका राइट आंसर होगा। रणकपुर पाली के अंदर है जो जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। बालोतरा बाड़मेर है जहाँ से लूनी नदी का पानी आगे जाने पर खारा हो जाता है, और पुष्कर एक धार्मिक नगरी है जो कि अजमेर के अंदर है। तो ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किस जिले की सीमा गुजरात से सबसे कम लगती है? ऑप्शन है, option A Udaipur, B Sirohi, C Barmer या डी बांसवाड़ा। इनमें से किस जिले की सीमा गुजरात के साथ सबसे कम लगती है? उदयपुर, सिरोही, बाड़मेर और बांसवाड़ा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी बाड़मेर। बाड़मेर की मात्र लगभग 16 किलोमीटर सीमा ही उसके साथ लगती है। तो सी इसका राइट आंसर होगा। बाड़मेर सबसे कम सीमा बनाता है गुजरात के साथ। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का तैंतीसवां जिला किस संभाग के अंदर है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तैंतीसवां जिला, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि तैंतीसवां जिला कौन सा है, वो कब बना, और फिर ये पता होना चाहिए कि वो कौन से संभाग के अंदर है। तो अच्छा क्वेश्चन है, तैंतीसवां जिला किस संभाग में है? ऑप्शन है, option A Udaipur, B Kota, C Jaipur या डी बीकानेर। तैंतीसवां जिला किस जिले में है? तो आपको पता है तैंतीसवां जो जिला है वो है प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ राजस्थान का तैंतीसवां जिला है जो कि सन 2008 के अंदर बना था।
वसुंधरा राजे सरकार ने इसको बनाया था। प्रतापगढ़ राजस्थान का तैंतीसवां जिला है और जो ये उदयपुर संभाग के अंदर आता है। राजस्थान में सात संभाग हैं तो उदयपुर संभाग के अंतर्गत प्रतापगढ़ आता है। तैंतीसवां जिला 2008 में बना, तो ए इसका राइट आंसर होगा, तैंतीसवां जिला उदयपुर संभाग के अंदर आता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के जिले जहां से कर्क रेखा गुजरती है, बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षाओं में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि राजस्थान से कर्क रेखा किन जिलों से गुजरती है। Option A Dungarpur Banswara, B Kota Bundi, C Jaipur Ajmer या डी बीकानेर बाड़मेर। इनमें से किस जिले के अंदर से कर्क रेखा गुजरती है? तो राजस्थान में कर्क रेखा की जो लंबाई है वो है सोलह किलोमीटर, सॉरी छब्बीस किलोमीटर राजस्थान के अंदर कर्क रेखा की लंबाई है, जो कि डूंगरपुर व बांसवाड़ा जिले के सीमाओं से गुजरती है। तो ए इसका राइट आंसर होगा, डूंगरपुर बांसवाड़ा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान किस जिले से सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है? ये क्वेश्चन भी राजस्थान पुलिस में पूछा गया है पहले कि किस जिले से सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है। Option A Dungarpur, B Kota, C Ajmer या डी जैसलमेर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी जैसलमेर। जैसलमेर के अंतर्गत सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर जो रेखा है वो राजस्थान के जैसलमेर जिले से होकर गुजरती है। कई बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसलमेर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान कितने संभाग में बटा हुआ है? राजस्थान की जो संभागीय व्यवस्था है उसके अंतर्गत राजस्थान को कितने संभागों में बांटा गया है? ऑप्शन ए सात, बी आठ, सी पाँच या डी नौ। राजस्थान को सात संभागों में बांटा गया है, यानी ए इसका राइट आंसर होगा। सात संभाग राजस्थान में है और सातों ही संभाग नगर निगम है, ये भी एक ध्यान रखने वाली बात है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का धातु नगर कहलाता है। किस नगर को राजस्थान का धातु नगर कहते हैं? Option A Kota, B Nagaur, C Sirohi या डी जयपुर। इनमें से किस नगर को राजस्थान का धातु नगर कहते हैं? कोटा, नागौर, सिरोही, जयपुर। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी नागौर। नागौर को राजस्थान का धातु नगर कहते हैं, कोटा को औद्योगिक नगरी या शिक्षा नगरी कहते हैं, जयपुर को तो राजस्थान का पेरिस कहते हैं। तो बी इसका राइट आंसर होगा नागौर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान सबसे अधिक किस राज्य के साथ सीमा बनाता है? इस क्वेश्चन की चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं कि राजस्थान सबसे अधिक किस राज्य के साथ सीमा साझा करता है।
ऑप्शन है A Uttar Pradesh, B Madhya Pradesh, C Gujarat या डी पंजाब। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी मध्य प्रदेश। इसका राइट आंसर होगा। लगभग 1600 किलोमीटर की सीमा पर एमपी के साथ साझा करता है राजस्थान और 10 जिले राजस्थान के जो है वो इसके साथ सीमा साझा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? राजस्थान को हमने बात की अभी कि सात संभागों के अंतर्गत बांटा गया है, सातों ही नगर निगम है। तो इनमें से क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? Option A Bharatpur, B Bikaner, C Jodhpur या डी कोटा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी जोधपुर। जोधपुर क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा संभाग है, जबकि भरतपुर जो है वो क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे छोटा संभाग है भरतपुर और सबसे बड़ा जोधपुर। तो सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, रणकपुर किस जिले में स्थित है? ये क्वेश्चन पटवारी में पूछा गया है कि रणकपुर किस जिले में स्थित है। Option A Bharatpur, C B Sirohi, C Jodhpur या डी पाली। इनमें से किस जिले के अंतर्गत रणकपुर स्थित है? तो डी इसका राइट आंसर होगा। पाली के अंदर रणकपुर स्थित है और रणकपुर जो है वो जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है, तो डी इसका राइट आंसर होगा पाली। अगला क्वेश्चन है, <clears throat> राजस्थान के संभाग व जिलों का सही युग्म कौन सा है? यानी राजस्थान को कितने संभागों और कितने जिलों के अंतर्गत बांटा गया है, तो उसका सही युग्म है ऑप्शन ए सात संभाग तैंतीस जिले, ऑप्शन बी छः संभाग बत्तीस जिले, सी पाँच संभाग तैंतीस जिले या डी आठ संभाग बत्तीस जिले। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए सात संभाग व तैंतीस जिलों के अंतर्गत राजस्थान को बांटा गया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई है। राज्य में जो पाकिस्तान के साथ राजस्थान के चार जिले सीमा साझा करते हैं, उनकी कुल टोटल अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है उसकी लंबाई कितनी है? ऑप्शन ए आठ हज़ार आठ सौ बयासी किलोमीटर, ऑप्शन बी पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर, ऑप्शन सी एक हज़ार सत्तर किलोमीटर या डी एक हज़ार एक सौ सत्तर किलोमीटर। तो राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है ये बताना है आपको। आपके ऑप्शन आपके सामने है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी एक हज़ार सत्तर। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई है वो है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर, जो कि राजस्थान के चार जिले पाकिस्तान के साथ साझा करते हैं, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर व गंगानगर। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का वह जिला जो अंतर्राष्ट्रीय व अंतर्राज्यीय दोनों सीमाएं बनाता है, यानी कि वो जिला अंतर्राष्ट्रीय यानी पाकिस्तान के साथ भी सीमा साझा करता है और अंतर्राज्यीय यानी किसी पड़ोसी राज्य के साथ भी सीमा साझा करता है, ऐसे कौन से जिले हैं? तो आपके ऑप्शन है option A Shri Ganganagar, B Barmer, C दोनों, ए बी दोनों या डी दोनों ही नहीं। यानी कौन सा जिले अंतर्राष्ट्रीय व अंतर्राज्यीय सीमा दोनों रेखाएं बनाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी ए व बी दोनों, क्योंकि जो श्री गंगानगर है वो पाकिस्तान के साथ भी सीमा साझा करता है और इधर पंजाब के साथ भी सीमा साझा करता है, और बाड़मेर है वो गुजरात के साथ भी सीमा साझा करता है और पाकिस्तान के साथ भी सीमा साझा करता है। तो राजस्थान के ऐसे दो ही जिले हैं जो अंतर्राष्ट्रीय व अंतर्राज्यीय दोनों सीमा रेखाएं बनाते हैं, श्री गंगानगर व बाड़मेर। तो सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की आकृति है। ऑप्शन ए समकोण चतुर्भुज के समान, बी विषमकोण चतुर्भुज के समान, सी समलंब चतुर्भुज के समान या डी समकोण आयताकार। ये क्वेश्चन कई बार कई परीक्षाओं में पूछा गया है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है कि राजस्थान की आकृति किस प्रकार की है, समकोण चतुर्भुज, विषमकोणीय चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज या समकोणीय आयताकार के समान। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी विषमकोणीय चतुर्भुज के समान राजस्थान की आकृति है, बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा शहर झीलों की नगरी कहलाता है? कौन से शहर को झीलों की नगरी कहते हैं? Option A Udaipur, B Ajmer, C Chittorgarh या डी कोटा। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए उदयपुर। उदयपुर को राजस्थान की झीलों की नगरी कहते हैं, ए इसका राइट आंसर होगा। अजमेर को राजस्थान का हृदय कहते हैं, चित्तौड़ को राजस्थान का गौरव कहते हैं। ये उनके उपनाम हैं, तो ये आपको भी ध्यान रखना जरूरी है, कई बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, छप्पन का मैदान राजस्थान के किस भाग में स्थित है? छप्पन का जो मैदान है वो माही नदी के अफवाह क्षेत्र, जहाँ माही नदी बहती है उस क्षेत्र को छप्पन का मैदान कहते हैं, जहाँ छप्पन नदी नालों या छप्पन गांवों का जो समूह है उसको छप्पन का मैदान कहते हैं। ये राजस्थान के किस क्षेत्र में स्थित है? उत्तर में, बी दक्षिण में, सी पूरब में या डी पश्चिम में। कौन सी दिशा में ये छप्पन का मैदान स्थित है? तो हमको पता है माही नदी राजस्थान के दक्षिण जो क्षेत्र है उसमें ये बहती है, तो बी इसका राइट आंसर होगा। छप्पन का मैदान राजस्थान के दक्षिणी भाग में स्थित है, बी इसका राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा है? हमने पहले बात की कि क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान का सबसे बड़ा जिला जैसलमेर है। अब पूछा है कि राजस्थान का क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा जिला कौन सा है? Option A Karauli, B Dausa, C Bundi या डी धौलपुर। कौन सा जिला क्षेत्रफल के आधार पर राजस्थान का सबसे छोटा जिला है? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी धौलपुर। धौलपुर राजस्थान का सबसे छोटा जिला है। पहले दौसा हुआ करता था, लेकिन सवाई माधोपुर की जो महुआ तहसील है वो दौसा में मिला दी गई बाद में। उसके बाद धौलपुर है वो सबसे छोटा जिला बन गया। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? मैनचेस्टर के नाम से कौन सा जिला प्रसिद्ध है? Option A Karauli, B Beawar, C Bhilwara या डी धौलपुर। कौन से जिले को राजस्थान का मैनचेस्टर कहते हैं या कपड़ा नगरी भी कहते हैं? तो राइट सी इसका राइट आंसर होगा भीलवाड़ा को राजस्थान का मैनचेस्टर, राजस्थान की वस्त्र नगरी भी कहते हैं भीलवाड़ा को। तो सी इसका राइट आंसर होगा मैनचेस्टर भीलवाड़ा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का सत्ताईसवां जिला कौन सा बना? Option A Karauli, B Beawar, C Bhilwara या डी धौलपुर। जब राजस्थान का एकीकरण संपन्न हुआ उस टाइम राजस्थान में कुल जिले थे छब्बीस। छब्बीसवां जिला बना था अजमेर। उसके बाद जब सत्ताईसवां जिला बना नया जिला तो वो बना था धौलपुर, यानी डी इसका राइट आंसर होगा। शायद उन्नीस सौ बयासी के अंदर धौलपुर को राजस्थान का सत्ताईसवां जिला बनाया गया था, तो डी इसका राइट आंसर होगा धौलपुर। अगला क्वेश्चन है, गुरुद्वारा बूढ़ा जोहड़ किस जिले में स्थित है? बहुत फेमस स्थान है, सिख धर्म का बहुत बड़ा गुरुद्वारा है गुरुद्वारा बूढ़ा जोहड़, वो कौन से जिले में है? ऑप्शन ए करौली में, बी गंगानगर में, सी भीलवाड़ा में या डी धौलपुर में। तो कौन से जिले में गुरुद्वारा बूढ़ा जोहड़ स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी गंगानगर। गंगानगर में यह गुरुद्वारा स्थित है, गुरुद्वारा बूढ़ा जोहड़। लैला मजनू की मज़ार भी गंगानगर के अंदर ही स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शहर में सबसे बाद में सूर्य अस्त होता है? अच्छा क्वेश्चन है। सूर्य पूरब से उदय होता है तो जो सबसे पूर्वी जिला होगा वहाँ सबसे पहले उदय होगा, पश्चिम में अस्त होता है तो सबसे जो पश्चिमी जिला होगा उस वहाँ वो सबसे बाद में अस्त होगा। तो आपके ऑप्शन है option A Jaisalmer, B Bikaner, C Bhilwara या डी धौलपुर। तो राजस्थान का जो पश्चिमी जिला है, सबसे पश्चिमी जिला है वो है जैसलमेर। तो सबसे बाद में सूर्य अस्त भी राजस्थान के जैसलमेर जिले में ही होता है, जबकि सबसे पहले उदय वो होता है धौलपुर के अंदर। तो ए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जैसलमेर में सबसे बाद में सूर्य अस्त होता है।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है? Option A Jaisalmer, B Hanumangarh, C Sriganganagar या डी धौलपुर। राजस्थान का जो सबसे उत्तरी जिला है वहाँ सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है। तो राजस्थान का जो सबसे उत्तरी जिला है वो है श्री गंगानगर और यहीं पर सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है। तो सी इसका राइट आंसर होगा श्री गंगानगर। तो ये हमने लगभग 40 क्वेश्चन किए हैं gk के, बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताएं, पसंद आए तो लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को subscribe अवश्य करें ताकि ऐसे ही जो हमारे महत्वपूर्ण वीडियो हैं वो आते रहें और आपको उसकी नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो चैनल को subscribe अवश्य करें, वीडियो को like करें और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है 40 और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके 40 में से कितने क्वेश्चन सही निकले, हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।